दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ प्रदोष व्रत का क्या महत्व होता है, प्रदोष व्रत कब से शुरू कर सकते हैं, प्रदोष व्रत की विधि क्या है, प्रदोष व्रत में आप पूजा किस तरह कर सकते हैं, प्रदोष के व्रत में आपको क्या-क्या खाना चाहिए, प्रदोष व्रत का उद्यापन किस प्रकार किया जाना चाहिए। तो आज मैं आपको विस्तार से त्रयोदशी के व्रत के बारे में बता रही हूँ या प्रदोष व्रत के बारे में बता रही हूँ। नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल neeta vikram में आप सबका बहुत स्वागत है। मैं हूँ आपकी दोस्त नीता। आप सब कैसे हैं दोस्तों, ये बताने के लिए हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन में जय माता दी ज़रूर लिखिए। माता रानी का नाम लेने से हम सब हमेशा खुश रहते हैं, उनका आशीर्वाद बना रहता है। हमेशा मैं इसी तरह आपको बताती हूँ और जो भी मेरे भाई बहन हमेशा मुझे जय माता दी लिख के भेजते हैं उन सबको मैं ढेरों धन्यवाद देती हूँ। दोस्तों, अगर आज आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए मेरे वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, उसके बाजू में बनी हुई घंटी या बेल के आइकन को भी प्रेस करिए, जिससे आपको मेरे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहेंगे। ये एकदम निःशुल्क है यानी फ्री है, तो दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करिए। साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा आपको मेरा वीडियो कैसा लग रहा है। चलिए दोस्तों हम वीडियो शुरू करते हैं। प्रदोष का व्रत, प्रदोष के व्रत का महत्व जानते हैं। प्रदोष के व्रत का बहुत ज़्यादा महत्व होता है दोस्तों। इसे त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है। हर महीने दो पक्ष होते हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष, और इसके तेरहवें दिन पे, जैसे कि हम त्रयोदशी तिथि कहते हैं, इस व्रत को करा जाता है और इसे प्रदोष का व्रत बोला जाता है। इसे प्रदोष का व्रत इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसमें पूजा का जो समय होता है वो प्रदोष काल होता है। भगवान शिव जी, भोलेनाथ, हर हर महादेव की पूजा इस समय पे करी जाती है। ऐसा माना जाता है कि शिव और शक्ति दोनों इस समय बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं और इस समय पे जब हम उनकी पूजा करते हैं तो सभी देवता भी इस समय उनकी पूजा कर रहे होते हैं, तो उनकी पूजा का जो फल होता है वो हमें कई गुना होके प्राप्त होता है। हम सबके जीवन में दुख तकलीफ़ें बहुत सारे कष्ट रहते हैं। इन सारे कष्टों का कारण होते हैं हमारे पूर्व जन्म के ऋण, यानी जो हमारे पूर्व जन्म के कर्म बंध होते हैं या ऋण बंध होते हैं, उनके कारण हम इस जन्म में आके कष्ट भोगते हैं। कई बार आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा, हमने कभी किसी के साथ कुछ बुरा नहीं करा, फिर भी हमें इतना जीवन में कष्ट है। तो इस तरह के कष्टों का सबसे प्रमुख कारण होता है आपके पूर्व जन्म में किए हुए कर्मों के कर्म बंध, जिनके कारण आप तरह तरह के कष्ट भोगते हैं। इसी तरह जब आप शिव चालीसा पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको पता पड़ेगा, त्रयोदशी व्रत करें हमेशा तन नहीं ताके रहे कलेशा। ऐसा कहा गया है कि जो भी इंसान त्रयोदशी का व्रत करता है उसके पूर्व जन्म के कर्म के ऋण बंध जो होते हैं उनसे मुक्ति मिलती है और इस जन्म में जो उसे घोर कष्ट भोगना है उन कष्टों में भी उसे राहत मिल जाती है, उसके जीवन में सुख आता है, संपदा आती है और खुशहाली आ जाती है। तो इस तरह के सुखमयी प्रदोष व्रत को शुरू कब से करना चाहिए, अब मैं आपको वो बताती हूँ। प्रदोष का व्रत आपको हमेशा सोम प्रदोष से शुरू करना चाहिए।
सोम प्रदोष दोस्तों आने वाला है, इसलिए मैंने आप लोगों के लिए ख़ास तौर पे ये वीडियो बनाया है कि जिसको भी ये व्रत शुरू करना है वो सोम प्रदोष से इस व्रत को शुरू करे। जिस तरह दोस्तों एकादशी की महिमा होती है उसे हम करके श्री हरि विष्णु भगवान का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं, उसी तरह प्रदोष का व्रत करके आप हर हर महादेव भोलेनाथ यानी शिवजी महाराज का आशीर्वाद प्राप्त कर लेते हैं और ये आपके जीवन में ढेरों सुख लेके आता है। अब दोस्तों अलग अलग इस व्रत की महिमा बताई गई है। हर दिन आने वाले यानी जो हमारे सात वार हैं, सातों वारों पे आने वाले आले अलग अलग प्रदोष के व्रत का अलग अलग प्रकार का फल होता है। ये फल होता है रविवार को अगर आप प्रदोष का व्रत रखते हैं तो इसे रवि प्रदोष कहा जाता है। रविवार के दिन व्रत रखने से आपको जीवन में सुख शांति मिलती है, आपके जीवन में सुख आ जाता है। सोम प्रदोष का व्रत रखने से इच्छित फल मिलता है, मनोकामना की पूर्ति होती है। इसे सोमवार के दिन किया जाता है। मंगल के वार के दिन जब प्रदोष का व्रत रखने से आपको रोगों से मुक्ति मिलती है। बुधवार के दिन जब प्रदोष का व्रत आता है तो इसे सौम्यवार प्रदोष कहा जाता है। इसका व्रत रखने से शिक्षा में उन्नति मिलती है, साथ ही साथ सुख संपत्ति का वास होता है। जब गुरुवार के दिन प्रदोष का व्रत आता है तो इसे गुरु प्रदोष कहते हैं। गुरु प्रदोष का व्रत रखने से शत्रुओं का नाश होता है। जब शुक्रवार के दिन इस व्रत को करा जाता है तो इसे भृगुवार प्रदोष कहा जाता है। इस व्रत को रखने से सुख संपत्ति में बढ़ोतरी होती है। शनिवार के दिन इस व्रत की महिमा बहुत ज़्यादा है, इसे हम शनि प्रदोष कहते हैं। शनि प्रदोष को रखने से जीवन में सफलता आती है, पदोन्नति मिलती है और जो भी तरह तरह के कष्ट होते हैं उनसे भी मुक्ति मिलती है। क्योंकि ऐसा कहा जाता है जो हमारे कार्मिक ऋण बंद होते हैं उसका परिणाम हमेशा हमें शनि की दशा में मिलता है। शनि जो होते हैं वो हमें जीवन में अनुशासन करना सिखाते हैं, हमें अपने जीवन को सही तरह से जीने की कला शनि की शनि ग्रह के द्वारा ही सिखाई जाती है। जो जितने अच्छे से अपने जीवन को अनुशासित होकर जीता है उसे उतने ही अच्छे उसके फल मिलते हैं। तो इस तरह से जब आप शनि प्रदोष का व्रत रखते हैं तो आपके कई तरह के कष्टों से आपको मुक्ति मिल जाती है। ये तो हो गई अलग अलग तरह के प्रदोष की महिमा। अब आपको मैं प्रदोष में पूजा की व्रत विधि बताती हूँ। आपको प्रदोष का व्रत जब आप रखते हैं तो इसमें सायंकाल की पूजा विधि का बहुत महत्व बताया गया है। इसमें समय जो होता है वो शाम के साढ़े चार बजे से लेके छः या सात बजे के आसपास तक रहता है। यानी जिस भी समय आपके जहां आप रह रहे हैं सूर्य अस्त हो रहा है, सूर्यास्त यानी सूर्य डूबने का टाइम ये हमेशा हर जगह न्यूज़पेपर में दिया रहता है। तो सूर्य जब अस्त होने वाला होता है उससे डेढ़ घंटे पहले से लेकर एक घंटे बाद यानी कुल मिला के ढाई घंटे का ये जो समय होता है, इसे हम सायकाल या शाम का समय कहते हैं। ये संधि काल होता है कि जब दिन का समय रात के समय से मिलता है। इस समय ऐसा कहा जाता है कि भोलेनाथ माँ पार्वती के साथ, शिवजी भगवान माँ पार्वती के साथ इस समय प्रसन्न मुद्रा में बैठे होते हैं। सभी भगवान उनका पूजन कर रहे होते हैं और सभी तरह का आशीष वहाँ बरस रहा होता है। और इस समय जब हम भगवान श्री भोलेनाथ का पूजन करते हैं, रुद्र भगवान का पूजन करते हैं, शिवजी महाराज का पूजन करते हैं, तो वो हमें अपना आशीर्वाद ज़रूर देते हैं। अब जो लोग अगर ऑफिस जाते हैं या उनके पास इस समय पूजा करने का समय नहीं है तो वो बहुत ज़्यादा संकोच और परेशानी बिल्कुल मत सोचें, वो सुबह के समय इस व्रत का पूजन ज़रूर कर लें। और अगर आपके घर के आसपास कोई भी शिव मंदिर है तो इस दिन पे मंदिर जाने का भी बहुत महत्व है। सुबह के समय दोस्तों उठ के अपने दैनिक कार्यों से निवृत्त होने के बाद सुबह के समय आप जल्दी से मंदिर जाइए, अपने घर में इस व्रत का पूजन भी कर सकते हैं। अब इस व्रत को पूजन करने की क्या विधि है वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले स्नान कर लीजिए। अगर आप सायंकाल में भी व्रत कर रहे हैं या पूजन कर रहे हैं तो तब भी आप स्नान ज़रूर करिए, और सुबह के समय अगर आप पूजन कर रहे हैं तो आप स्नान करने के पश्चात पूजन करिए। साफ़ सुथरे कपड़े पहनिए। आप कपड़ों को कोरा कपड़ा भी पहनना चाहिए अगर आपके पास कोई इस तरह का साफ़ कपड़ा नहीं है। मैंने पूजा में किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए इसके लिए एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा कि पूजा में किस तरह के कपड़े पहने जाएँ। और आप इसके बाद जो आपका मंदिर है घर में, वहाँ पर जाके पूजा स्थान पर किसी मोटे कपड़े पे बैठ जाइए, या फिर खड़े होके भी अगर आप पूजा कर रहे हैं तो आप अपने पैरों के नीचे कोई मोटा कपड़ा, कोई ऊनी कपड़ा रख लीजिए। उसके बाद आप भगवान का पूजन शुरू करिए। भगवान को साफ और स्वच्छ कर लीजिए, वहाँ दीपक प्रज्वलित करिए, शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करिए, धूप इत्यादि जलाइए। श्री भोलेनाथ भगवान पे आप चंदन चढ़ाइए, साबुत अक्षत चढ़ाइए। भोलेनाथ भगवान का चंदन और अक्षत से पूजन करना चाहिए। इसके बाद आप उन पे बेलपत्री चढ़ाइए। बेलपत्री टूटी फूटी या कटी हुई ना हो, आप कम से कम तीन बेलपत्री ज़रूर चढ़ाइए। धतूरा चढ़ाइए अगर वहाँ मिल सकता है, सफ़ेद फूल चढ़ाइए। आक और मदार का फूल भगवान को बहुत ही प्रिय है। अगर दोस्तों आपको ये फूल मिल जाते हैं तो आप इन्हें ज़रूर चढ़ाइए भोलेनाथ पे। साथ ही साथ दोस्तों आप वहाँ पर ओम नमः शिवाय का मन ही मन रटन ज़रूर करते रहिएगा। और इसके बाद आप भगवान को वहाँ भोग चढ़ाइए। भोग में आप केले चढ़ा सकते हैं। भगवान को जो भी आप अपनी इच्छा से बहुत ही प्रसन्न भाव से चढ़ाते हैं भगवान उसे ज़रूर ग्रहण करते हैं। तो आप केले के साथ साथ कोई मिष्ठान, कोई मिठाई इत्यादि भी, दूध की बनी हुई मिठाई चढ़ा सकते हैं।
आप वहाँ पर इस तरह से भगवान को भोग लगाइए। भगवान की जो कथा है, आपको इसमें जो प्रदोष के व्रत की कथा है उसकी किताब खरीद लेनी चाहिए। जो भी दिन अनुसार प्रदोष हो, चाहे वो सोम हो, मंगल हो, बुध, गुरु, शुक्र, शनि या रवि, उसके अनुरूप आप भगवान की कथा ज़रूर पढ़िए। अब अगर आपके पास शिव जी की पिंडी है तो आप पिंडी का अभिषेक करिए। अभिषेक करने के लिए दोस्तों उसे किसी बर्तन में रख लीजिए। तांबे के बर्तन में दोस्तों दूध से अभिषेक नहीं करना चाहिए, पर अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आप उसमें कर भी सकते हैं। अब आप सबसे पहले पिंडी पे जल चढ़ाइए, फिर दूध अर्पित करिए, उसके बाद दोस्तों शक्कर, दही, शहद, घी इत्यादि अर्पित करिए और सबसे आखिर में गंगा जल से स्नान कराइए श्री भोलेनाथ भगवान को। इस तरह से भगवान का अभिषेक करने के बाद उन्हें एक स्वच्छ कपड़े से पोंछने के बाद उनका श्रृंगार ज़रूर करिएगा। जैसा कि मैंने अपने एक लास्ट वीडियो में भी बताया था सोलह सोमवार की, जिसमें मैंने विधि बताई है, भगवान का आपको जो पिंडी है, पिंडी को हमेशा उत्तर की तरफ मुख करके रखना चाहिए। आप उसे रखें, भगवान का श्रृंगार करें, उन्हें भस्म, इत्र इत्यादि अर्पित करें, उन पे भी चंदन, अक्षत, पुष्प और धतूरा, बेलपत्री इत्यादि चढ़ाइए, वहाँ पे उन्हें स्थापित करिए। उसके बाद जो आपने अब कथा वगैरह पढ़ ली है, कथा पढ़ने के बाद आपको हवन करना चाहिए। अगर आपके घर में गाय के कंडे के कंडे हों या उपला हो, गाय के गोबर से बना हुआ, उसको आप पहले से गर्म करके रख लीजिए एक कुंड के अंदर, या तो फिर आप आम की लकड़ी या जो भी हवन की लकड़ी होती है उससे भी हवन कर सकते हैं। समिधा आप तैयार करके रखिए, यानी जो आपके हवन की सामग्री है उसे हम समिधा कहते हैं। जैसे ही अग्नि प्रज्वलित हो जाए, आप भगवान को जो आप नैवेद्य अर्पित कर रहे हैं, प्रसाद चढ़ा रहे हैं, जो मिठाई, फल इत्यादि का भोग लगाया है, उसमें से कुछ भाग लेके समिधा के साथ उसका हवन करिए। इस तरह से भगवान को आपकी पूरी पूजा पहुँच जाती है। आप समिधा पे के बाद हवन करने के बाद उस पे हवन पे आप थोड़ा जल चढ़ाइए, भगवान की आरती करिए, आरती को भी जल दीजिए, भगवान के पैर छूइए, उनसे माफ़ी मांगिए कि अगर आपने जो पूरी पूजा अर्चना करी है इसमें अगर कहीं कोई आपसे गलती हो गई है तो वो आपको माफ़ कर दें। आप उन्हें बताइए कि आपने बहुत ही मनोभाव से श्रद्धा के साथ उनका पूजन करा है और आपकी पूजा दोस्तों ग्रहण होती है। अगर आप दोस्तों इस दिन व्रत रख रहे हैं तो आप क्या खाएं, अब चलिए मैं आपको वो बता देती हूँ। आप इस दिन दोस्तों सुबह से फलाहार रह सकते हैं। आप चाहें तो कुछ साबूदाने की खिचड़ी, अब जैसे किसी किसी का अगर तबीयत ठीक नहीं रहती है, कुछ इस तरह के लोग जो भी व्रत करते हैं तो आपको व्रत करने के ज़्यादातर नियम पता हैं। व्रत में आप कुछ भी फलाहारी खा सकते हैं। खाने का दोस्तों पर नियम रखना चाहिए, हमें बहुत सारी बार व्रत में खाना नहीं खाना चाहिए।
आप एक या दो बार ही फलाहार करके व्रत रखें। फलाहार से मतलब है यहाँ आप साबूदाने की खिचड़ी खा सकते हैं या फिर आपका जो भी उपवास में आलू इत्यादि आप खा सकते हैं। आप चाहें तो सेब, केला, फल भी जो भी आप ग्रहण करना चाहें आप वो ग्रहण कर सकते हैं। तो आप इस तरह से अपना व्रत शुरू कर सकते हैं। शाम की पूजा के उपरांत कई लोग इसमें अलग-अलग तरह के व्रत रखते हैं, तो आप चाहें तो रात्रि के समय भोजन ले सकते हैं। अगर आप भोजन नहीं लेना चाह रहे हैं तो आप उस समय भी फलाहार इत्यादि ले सकते हैं। दोस्तों, व्रत करने में सबसे ज़्यादा आपका शरीर आपका साथ देना चाहिए, तो जितना आपका शरीर साथ दे आप उस अनुरूप नियम बना के इस व्रत को रखें। और दोस्तों, व्रत के दिन हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, चुगली नहीं करनी चाहिए, किसी के साथ भी बुरी व्यवहार नहीं करने चाहिए, अपने व्यवहार को संयमित रखना चाहिए। अगर दोस्तों आप शादीशुदा हैं तो इस व्रत को रखते समय आप ब्रह्मचर्य का पालन ज़रूर करें। ये व्रत दोस्तों जब भी आप शुरू करेंगे, व्रत सूर्योदय से शुरू होता है। तो जैसे कई बार लोग मुझसे पूछते हैं कि रात को 12 बजे के बाद क्या हम खा सकते हैं, तो आप दोस्तों जब भी व्रत शुरू करेंगे, जिस दिन व्रत का दिन है, सुबह आप जब सूर्य उदय हो जाएगा तब आपका व्रत शुरू होगा और अगले दिन का जब सूर्य उदय होगा तब ये व्रत खत्म होगा। तो आप रात के समय दोस्तों इस व्रत को बिल्कुल मत तोड़िएगा, क्योंकि हमारे जो हिंदू पद्धति है, हिंदू पद्धति में रात के 12 बजे का कोई विवरण नहीं है। हर चीज़ सूर्य और चंद्र के हिसाब से है। जो भी हमारा दिन, कैलेंडर या पंचांग है, यह सूर्य सिद्धांत के हिसाब से चलता है। तो जब आपका सूर्य उदय जिस तिथि में होता है उस दिन ये व्रत रखिए। अगले दिन जब सूर्य उदय हो तो आप इस व्रत को तब उसके बाद खोल सकते हैं। व्रत खोलने के लिए जैसा मैंने आपको बताया, सबसे अच्छा समय रहता है सूर्य उदय से 3 या 4 घंटे के बाद का समय। आप उस समय इस व्रत को खोलिए। आप अपनी श्रद्धा अनुसार दोस्तों जो दान पुण्य हो पाए आप वो ज़रूर करिए। दान पुण्य करने के लिए आप अनाज दे सकते हैं, जो भी आपके पास चीज़ें हैं आप उनमें से किसी भी ब्राह्मण को या तो आप भोजन करा सकते हैं। इस तरह से दोस्तों दान पुण्य करने से आपके व्रत का फल पूरा हो जाता है और आपके द्वारा किया हुआ व्रत अच्छे से सिद्ध होता है। तो दोस्तों मैंने बहुत ही विस्तार के साथ आपको व्रत की विधि भी बता दी। अब दोस्तों जब आप इसका उद्यापन करें, जैसे कई कई लोग हैं साल भर आपने पूरी के पूरे सारे प्रदोष के व्रत कर लिए और अगर अब आप व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो आप व्रत को कभी भी ऐसे मत छोड़िए। आप जब व्रत शुरू करें उस दिन भी आप अपने हाथ में या तो चावल लेके संकल्प करें कि भगवान हम आपकी श्रद्धा के साथ इतने व्रत करना चाह रहे हैं या साल भर तक कर रहे हैं। जैसा भी आप संकल्प लेना चाहें आप उस तरह से संकल्प लेके व्रत शुरू करें। और जब आपका संकल्प पूरा हो जाए तो आप इस व्रत को जब आप उद्यापन करें, किसी योग्य ब्राह्मण को घर में बुलाएं, अपने घर में रुद्राभिषेक रखें, लोगों को, अपने भाई बहनों को, अपने परिवार सगे संबंधियों के साथ भगवान का अनुष्ठान करें, घर में सभी को प्रसाद बांटें और भोग लगाएं वहाँ पर।
इस तरह से दोस्तों आप इस प्रदोष के व्रत को करिए, ये बहुत ही लाभदायक है। जिस तरह से एकादशी के व्रत को करने का बहुत ही अभिष्ट फल होता है, उसी तरह श्री भोलेनाथ शिव जी के प्रदोष के व्रत का भी बहुत ही ज़्यादा फल होता है। आज के लिए दोस्तों इतना ही कि किस तरह प्रदोष का व्रत करा जाता है, ये मैंने आपको बहुत ही विस्तार से बताया है। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो कमेंट ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को लाइक करिए। Thanks for watching दोस्तों my video. और दोस्तों मेरे सभी वीडियो देखने के लिए कमेंट सेक्शन का पहला कमेंट ज़रूर देखिए, वहाँ मैं आपके साथ लिंक शेयर करूँगी जिससे कि आप मेरे सभी वीडियो देखते रहें और आप अपने परिवार के साथ खूब खुशी, सुख और समृद्धि के साथ रहिए। अगली बार फिर आपसे मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों।